हेलो एवरीवन, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ हलवा पूरी और चना तीनों की रेसिपी एक साथ में। अष्टमी नवमी का भोग इस तरीके से बनाकर तैयार कीजिए, ये तरीका आपको बेस्ट लगेगा। प्रसाद ऐसे बहुत ही टेस्टी बनता है। चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले चने तैयार कर लेते हैं। इसके लिए हमें चाहिए काले चने। दो टाइप के काले चने आपको मिलेंगे। एक तो छोटे मिलते हैं, वो आपको कुछ इस तरह के दिखेंगे, ये छोटे चने हैं। दूसरे साइज़ में थोड़ा इनसे बड़े रहेंगे। टेस्ट दोनों का सेम रहता है, आप इनमें से कोई भी ले सकते हैं। चने हमें सात से आठ घंटे के लिए भिगा कर रखने हैं। चने फूल कर दुगने साइज़ में आ जाते हैं। इसके लिए हमने जितना चना लिया है उससे तीन या चार गुना ज़्यादा पानी में इनको डालकर रखना है। ये मैंने चने भिगा कर रख दिए थे। अब हमें इनको बॉईल करना है। कुकर ले लेते हैं। इसमें हमें चने डाल देने हैं। इसमें एक से डेढ़ गिलास पानी डालेंगे। ये देखिए, पानी चने के हल्का सा ऊपर ही आया है, इससे ज़्यादा हमें इसमें पानी नहीं डालना है। थोड़ा सा इसमें हल्दी पाउडर और नमक डालकर बंद कर देंगे। मीडियम हीट पर दो से तीन सीटी इसमें हमें लगा लेनी है। इसके बाद कुकर हमें ठंडा होने रख देना है। अब हम चने बनाने के लिए मसाले तैयार कर लेते हैं। एक कटोरी में मसाले डालेंगे, दो चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, डेढ़ चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर, दो चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। पानी डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इसको हमें पतला ही रखना है, मसाले फूल कर ये बाद में गाढ़ा हो जाएगा। इसमें थोड़ा पानी और डालकर इसे मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए, इतना पतला घोल मैंने इसका तैयार किया है। ये मसाले तैयार हो गए हैं। अब इनको रख देते हैं। कुकर ठंडा हो गया है। अब इसे हम खोल कर देख लेते हैं। ये देखिए, चने बहुत अच्छे तरीके से बॉईल हो गए हैं। पानी भी इसमें ज़्यादा नहीं बचा है। अब इनको फ्राई कर लेते हैं। अब हमें एक कढ़ाई लेनी है। जो भी आप खाना बनाने के लिए ऑयल यूज़ करते हैं, एक बड़ा चम्मच इसमें ऑयल डाल दीजिए। ऑयल गर्म होने देंगे। इसमें एक चम्मच जीरा डालेंगे, लंबी कटी हुई हरी मिर्च और कड़ी पत्ता डालेंगे। हल्का सा इनको फ्राई होने देंगे। अब इसमें हमें जो मसाले हमने तैयार किए हैं इनको डाल देते हैं। ये देखिए, मैंने मसाले इसमें डाल दिए हैं। मिक्स कर लेंगे इसको। मसाले हमें हल्का फ्राई करने हैं। मसाले वाली कटोरी में पानी डालकर इसी में डाल देते हैं। जितना भी हमको इसमें पानी यूज़ करना है, चने बॉईल किया हुआ पानी ही हमें इसमें डालना है। ये देखिए, मसाले हल्का फ्राई हो गए हैं। अब इसमें हमें बॉईल किए हुए चने डाल देने हैं। ये देखिए, चने इसमें सारे मैंने डाल दिए हैं। मिक्स कर लेते हैं इसको अच्छे से।
चने बॉईल करते टाइम में भी हमने इसमें नमक डाला था, वो सब ध्यान में रखते हुए हमें इसमें स्वादानुसार नमक डालना है। साथ ही हमें इसमें आधा चम्मच चीनी डालनी है। चीनी से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। मिक्स कर लेंगे इसको अच्छे से। तीन से चार मिनट इनको बीच-बीच में चलाते हुए हल्की आंच पर पकने देंगे। मिक्स कर लेते हैं इसको अच्छे से। हल्की सी जब इसमें ग्रेवी बाकी रहेगी तब हमें गैस बंद कर देनी है। चने बनकर तैयार हैं। बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालकर इसको रख देते हैं। अब हम बना लेते हैं सूजी का हलवा। कढ़ाई में आधा कप घी डालेंगे। अगर आप घी पिघला हुआ डाल रहे हैं तो पौना कप डाल लीजिए, यानी थ्री फोर्थ कप घी डालना है। घी गर्म हो गया है। अब इसमें एक कप सूजी डालेंगे। ये देखिए, मिक्स कर लेंगे इसको। मीडियम हीट पर सूजी चलाते हुए हमें भूनना है। ये देखिए, भूनते हुए हल्का सा इसका कलर चेंज हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे कटे हुए ड्राई फ्रूट्स। मैंने इसमें लगभग एक बड़ा चम्मच काजू, बादाम और किशमिश डाला है। जो भी आप डालना चाहते हैं वो डाल सकते हैं। एक चम्मच इसमें हरी इलायची का पाउडर डालना है। मिक्स कर लेंगे इसको अच्छे से। सूजी हल्की ब्राउन होने तक हमें भूनना है। ये देखिए, सूजी इतनी हमें भून लेनी है। इसमें अब हमें पानी डालना है। गरम सूजी में पानी डालने से छींटे आते हैं, इसका ध्यान रखना है। धीरे धीरे हमें इसमें पानी डालना है। पानी पहले हमें गरम कर लेना है, एकदम गरम पानी इसमें डालना है। एक कप सूजी में लगभग हमें चार कप पानी डालना है। ये देखिए, पानी मैंने इसमें डाल दिया है। अच्छे से इसको मिक्स कर लेते हैं। हल्की आंच पर हमें इसको दो से तीन मिनट के लिए चलाते हुए ऐसे ही पका लेना है। ये देखिए, सूजी पकते हुए गाढ़ी हो गई है। अब हमें इसमें सवा कप चीनी डाल देनी है। जितनी हमने सूजी ली है उससे ज़्यादा ही हमें इसमें चीनी डालनी है, तब इसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है। ये देखिए, चीनी के साथ पकाने से सूजी का कलर लगभग दो शेड डार्क हो गया है। मिक्स कर लेंगे इसको अच्छे से। अब हमें इसको तीन से चार मिनट चलाते हुए पकाना है।
ये देखिए, ये बन गया है हमारा बहुत ही टेस्टी सूजी का हलवा। लास्ट में इसमें एक चम्मच घी डालेंगे, मिक्स कर लेंगे अच्छे से। घी डालने से इसमें शाइन भी आती है और टेस्ट भी अच्छा आता है। ये देखिए, बहुत ही टेस्टी लग रहा है। इसको रख देते हैं अब। अब पूड़ियों के लिए आटा लगा लेते हैं। एक परात में एक कप गेहूं का आटा लेंगे, आधा कप इसमें सूजी डालनी है, एक बड़ा चम्मच घी डालना है, एक छोटा चम्मच पिसी हुई चीनी और थोड़ा सा नमक डालेंगे। ये सारी चीज़ें हाथ से मिक्स कर लेनी है। दोनों हाथों से रगड़ कर इसको मिक्स कर लेते हैं। ऐसे रगड़ कर मिक्स करना बहुत ज़रूरी है। ऐसा करने से आटा अच्छा बनेगा और फूली हुई करारी पूड़ियाँ बनेंगी। ये देखिए, आटा मिक्स हो गया है। अब इसे पानी से गूंथ लेते हैं। पानी हल्का गुनगुना कर लेना है। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर आटा गूंथना है। पूड़ियों के लिए टाइट आटा लगाना होता है, इसके लिए थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे। पानी हमें बहुत कम यूज़ करना है। सॉफ्ट आटा बनेगा तो पूड़ियाँ बहुत सारा तेल पी जाएंगी। ये देखिए, आटा गूंथ लिया है। अब इसे 10 मिनट के लिए ढककर रख देना है। 10 मिनट के बाद इसे देखेंगे। अब हमें आटा हथेली से दबाकर थोड़ी देर के लिए गूंथ लेना है। इससे आटा स्मूथ बन जाएगा। ये देखिए, आटा कितना स्मूथ बन गया है। अब पूड़ियाँ बनाने के लिए पेड़े निकाल लेते हैं। थोड़े पेड़े एक साथ बना लेते हैं। इनको एक साथ में ही बेल लेते हैं। पूड़ियाँ हमें बहुत बड़ी नहीं बनानी है। ये देखिए, ये साइज़ काफ़ी अच्छा है। साइड से पतली बेलते हुए हल्के हाथों से बेलेंगे। कभी भी आप पूड़ियाँ बनाते हैं तो उनको बैचेस में बनाइए। पूड़ियाँ हमें गरम तेल में तलनी होती हैं, इसके लिए बैचेस में बनाएंगे तो आसानी से तल सकते हैं। एक कढ़ाई में पूड़ियाँ डीप फ्राई करने के लिए रिफाइंड ऑयल डालेंगे। तेल अच्छे से गरम कर लेना है। हाई हीट पर हमें पूड़ियाँ तलनी है। गरम तेल में पूड़ी डालेंगे। जब पूड़ी फूलने लगेगी तो ऐसे साइड से इसके ऊपर लेडल से तेल डालना है। ऐसे पूड़ी फूल जाती है। पलट देंगे इसको। जब पूड़ी दोनों तरफ से हल्की ब्राउन हो जाएगी तो हमें इसे निकाल देना है।
ये देखिए कितनी अच्छी पूड़ी बनी हुई है। पूड़ी ऑयल में कैसे डालेंगे वो देख लीजिए। पूड़ी ऑयल के बीच में ऐसे डालेंगे और जब आधा साइज़ पूड़ी का ऑयल में चला जाएगा, हल्के से एक साइड में इसे छोड़ देंगे, ऐसे बिल्कुल भी ऑयल नहीं छलकेगा। ये देखिए पूड़ी डालने के बाद हल्का हल्का इसे दबाएंगे और इसके ऊपर से गरम तेल डालेंगे। ऐसे पूड़ियाँ बहुत अच्छी बनती है। हलवा पूड़ी और चना बनाने की ये रेसिपी बहुत ही अच्छी है, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। ये देखिए सारी पूड़ियाँ बनकर तैयार हैं और ये सारी पूड़ियाँ फूली हुई हैं। ऐसे आप पूड़ियाँ बनाओगे तो सारी पूड़ियाँ फूलेंगी और एकदम करारी निकलेंगी। ये लीजिए बनकर तैयार है हलवा पूड़ी और चना अष्टमी नवमी का भोग। तीनों का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और कमेंट कीजिए। जो भी चैनल पर नए हैं, वीडियो पहली बार देख रहे हैं, मेरी आने वाली यूज़फुल वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और खुश रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।